सुशासन की कथित पूर्ण शराबबंदी की हकीकत बयान करती कहानियां भी अब मजाक बन चुकी हैं। उन्हें लोग सरकार के इस फैसले की तरह ही सीरियसली नहीं लेते हैं। इसलिए आज हम आपको शराबबंदी के साइड इफेक्ट्स दिखाएंगे। kishanganj से वायरल दो वीडियोस ने शराबबंदी वाले बिहार में नशे के कारोबार का मकड़ जाल फैल जाने की जो तस्वीर पेश की है वो हैरान करती है। ये दोनों वीडियोस बताते हैं कि kishanganj में युवा पीढ़ी से लेकर महिलाओं तक को नशीली दवाओं ने अपनी गिरफ्त में ले रखा है और कैसे kishanganj में ड्रग्स की खपत बढ़ती जा रही है। इसके साथ ही ये भी पता चलता है कि कैसे देश के अलग-अलग राज्यों से भी नशे की खेप kishanganj तक पहुंच रही है। दोनों वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से वायरल है। पहले वीडियो में दावा यह किया जा रहा है कि kishanganj चूड़ी पट्टी स्थित एक दवा दुकानदार अपने ग्राहक को बगैर डॉक्टरी पर्चे के कफ सिरप और वॉल्यूम 10 टैबलेट बेचते नजर आ रहा है। वहीं दूसरी वीडियो में दावा है कि kishanganj के खगड़ा ओवरब्रिज के समीप रेलवे पटरियों पर लोग गांजा चुन रहे हैं। बताया जा रहा है कि इस जगह पर चलती ट्रेन से गांजा की बोरी तस्कर द्वारा फेंकी गई थी, जिससे बोरी फटने से गांजा पटरियों पर बिखर गया, जिसे लोग चुन रहे हैं। हालांकि मैं मीडिया इस viral video की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन पहले वीडियो की पड़ताल में दवा दुकानदार ने कबूल किया कि उनके दुकान का ही वीडियो है, 6 महीने पहले का है। अब वो दवा बगैर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के नहीं बेचते हैं।
ये जो वीडियो वायरल हो रहा है वो क्या बेच रहे थे उसमें?
बहुत उससे सर दवाई बिक रही थी और कुछ नहीं, और उसमें कोई ई नहीं था।
कौन सा दवा है वो?
बहुत तरह का दवाई आता है, खांसी का, सर्दी का।
तो बिना प्रिस्क्रिप्शन का देना है?
नहीं सर, बिना प्रिस्क्रिप्शन का तो हम लोग देते नहीं हैं।
हाँ,
पुर्जा आती है तो पुर्जा पे हम लोग मंगा के देते हैं। और पहले जो होता था बिना पुर्जा का आता था, तो पहले वाली बात अब अभी नहीं है। अभी बहुत बहुत बड़ा अपराध है।
कितना बड़ा अपराध है ये, मानते हैं ना? युवा, युवा तो बर्बाद हो जाएगा ना, ये नशा के आदी हो जाएंगे।
जी।
आपके बगल में भी दिखाया जा रहा है झोपड़ी, एक टोकरी में जो बहुत ऐसा बोतल खाली पड़ा हुआ था।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, सब पहले का क्लिक सब है सर।
हाँ,
अभी हम रिसेंटली हम बोल रहे हैं कि हमारे नहीं, पहले की था सब, पहले जब होती थी तब पहले की था सब ये।
आपकी दुकान का रहे, दुकान तो आपका है ना? अभी, अभी
अभी अभी नीट एंड क्लीन है, हम, हम उस में ध्यान ही नहीं देते, नहीं बेच रहे।
अब अभी नहीं बेच रहे। कितने दिन पहले का है ये?
अब ये नहीं कर सकते कंटिन्यू, बट छः महीना क्लिक पहले का।
अच्छा।
यूं तो दवाएं जान बचाने और रोग भगाने के काम आती है, लेकिन आज कई तरह की दवाओं का प्रयोग नशे के तौर पे किया जा रहा है। इस बात का खुलासा इस viral video ने जरूर कर दिया है। ये दवा आमतौर पर मिर्गी के रोगी और नींद दिलाने के लिए, साथ ही बेहोश करने के लिए भी दी जाती है और इसे बगैर डॉक्टरी पर्चा के बेचने पर पाबंदी है। ऐसी कई अन्य दवाएँ भी हैं जिनको बगैर डॉक्टर की सलाह के नहीं बेचा जाना है, लेकिन यहाँ के कुछ दवा दुकानों में इस मानक का अनुपालन नहीं हो रहा है। जानकार बताते हैं कि ऐसी दवाओं का असर लोगों में तीन दिनों तक रहता है। ऐसे में ये दवा कितनी खतरनाक है, इसका सहज अंदाजा लगाया जा सकता है। इस दवा के अधिक सेवन से किसी की जान भी जा सकती है। वीडियो बनाकर वायरल करने वाले शख्स ने जिला प्रशासन से कार्रवाई की मांग की है।
जी, आज से कुछ दिन पहले आप लोग मेरे सोशल <clears throat> मीडिया के ज़रिए, मेरे फेसबुक आईडी के ज़रिए देखे थे, एक दवा दुकानदार जिस दुकान का नाम जीवन है और जो दे रहे हैं उनका नाम मंगल है, उसका वीडियो वायरल हुआ। हम लोग की टीम स्टिंग ऑपरेशन किए थे और वायरल भी किए, फिर भी डीआई से भी बात की, फिर भी आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। उनका दुकान खुला हुआ है, ना कोई गए जांच करने। रही बात है कि पुलिस पकड़ रही है नशेरी को, अच्छी बात है, मगर जहाँ से नशा आ रहा है, नशा का कारोबार आ रहा है, उसको नहीं पकड़ रही है पुलिस। उन्हें वीडियो में तो साफ दिखाई दे रहा है कि जीवन मेडिकल से मंगल दुकान के जो ऑनर हैं, जो स्वामी हैं, वो दे रहे हैं दवा बिना पुर्जी के, डॉक्टर के पुर्जी के।
वीडियो में क्या दिखाई दे रहा है? कौन कौन दवा था वो?
वो था वॉल्यूम टेन और एक कफ सिरप था, जो बिना पुर्जी के बेचना गैरकानूनी है। युवा पीढ़ी आज के डेट में फोर्टी परसेंट लोग प्रभावित हो रहे हैं। जो पढ़ा लिखा है वो भी नशा कर रहा है, मतलब कोई किसी को पहचान नहीं रहा है।
मांग क्या है आपका?
मांग है एसपी साहब से, तेज तर्रार पुलिस पदाधिकारी हैं, उस पर कार्रवाई करें और सच अगर साबित हो तो अरेस्ट करके जेल भेजें उन्हें।
kishanganj पुलिस ने नशे के खिलाफ जिले में विशेष अभियान चला रखा है। अब तक दर्जनों नशेड़ी और नशे के सौदागरों को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। वहीं दवा दुकानदार द्वारा नशे का टैबलेट और कफ सिरप बेचने के सवाल पर उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन द्वारा एक टीम का गठन किया गया है।
स्मैक और नशा का व्यापार करने वालों पर, इनका कंजम्पशन करने वालों पर लगातार अभियान चलाया जा रहा है, जिसको लेकर के पिछले एक महीने में तकरीबन तीन दर्जन से ज़्यादा अभियुक्तों को हम लोगों ने गिरफ्तार किया है। भारी मात्रा में उनके पास से स्मैक और गांजा और अन्य वस्तुएँ भी बरामद हुई हैं। इस पर लगातार एसडीपीओ श्री जावेद अंसारी के नेतृत्व में अभियान चल रहा है, जिसमें काफ़ी सफलता मिली है और हम हम लोगों से भी अपील करना चाहेंगे कि इसमें सूचना दें और अगर कहीं इस तरह का व्यापार अभी भी चल रहा है, युवा पीढ़ी जो है अगर इसमें फंस रही है तो उसके बारे में हमें सूचना दें, हम लोग उस पर बिल्कुल कार्रवाई करेंगे। kishanganj को हम लोग नशा मुक्त बना के रहेंगे।
सर कुछ मेडिकल स्टोर में भी इस तरह से नशा की दवाई जो है बेचा जाता है, इंजेक्शन बेचा जाता है, उस पर क्या कार्रवाई की गई सर?
उसके लिए ड्रग इंस्पेक्टर के नेतृत्व में टीम बनी है, जिला अधिकारी महोदय से बात हुई है और पुलिस हर संभव सहयोग कर रही है और जहां इस तरह की सूचना मिलेगी हम लोग उस पर भी कार्रवाई कर रहे हैं।
पूर्ण शराबबंदी वाले बिहार की कड़वी सच्चाई है कि यहाँ शराब दिखती कहीं नहीं, लेकिन मिलती हर जगह है। दूसरा, शराब बंद नहीं बल्कि महंगी हुई है। यही वजह है कि शराब की कीमत न जुटा पाने वाले युवा सूखे नशे और नशीली दवाओं की गिरफ्त में आ रहे हैं। सीएम के शराबबंदी वाले सपने को तोड़ने के लिए समानांतर माफिया तैयार हो चुका है। दूसरी तरफ बिहार की एक युवा पीढ़ी कफ सिरप और नशीली दवाओं के जरिए बर्बाद हो रही है। बहरहाल शराबबंदी को अपने अद्भुत योगदान से ऐतिहासिक सफलता दिलाने वाली बिहार पुलिस सूखे नशे के इस मकड़जाल को ध्वस्त कर पाएगी, ये उम्मीद हमें लगानी चाहिए या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में बताइए।